हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे कि कंप्यूटर को हम कैसे स्टार्ट करें, कैसे कंप्यूटर को बंद करें और कैसे कंप्यूटर को रीस्टार्ट करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले है कि कंप्यूटर को स्टार्ट कैसे करेंगे। हमारे पास कंप्यूटर सिस्टम है, ओके, उस पर हमें काम करना है तो स्टार्ट तो करना पड़ेगा ना, तो स्टार्ट करेंगे कैसे उसको? तो सबसे पहले क्या करना है, जहाँ से उसको मेन पावर सप्लाई मिल रही है, ठीक है, जहाँ से कंप्यूटर सिस्टम को मेन पावर सप्लाई मिल रही है, पहले तो उसको ऑन करना है। स्टेप वन में क्या करना है, मेन पावर सप्लाई को ऑन करना है। तो यहाँ से अब इसको लाइट मिलनी स्टार्ट हो गई। अब क्या करना है, यहाँ पे एक यूपीएस लगा होगा। यूपीएस की फुल फॉर्म होती है अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई। तो मेन पावर सप्लाई को ऑन करने के बाद यूपीएस को ऑन करना होगा, यूपीएस का बटन दबाना होगा। यूपीएस किस लिए यूज होता है? यूपीएस यूज होता है कि अगर लाइट चली जाए, मीन्स हमें यहाँ से लाइट ना मिले, मेन पावर सप्लाई से लाइट आनी बंद हो जाए, तो हमारा कंप्यूटर सिस्टम चलता रहे, बंद ना हो। कि जब भी मेन पावर सप्लाई से लाइट मिलनी बंद हो जाए तो कंप्यूटर सिस्टम चलता रहे कुछ टाइम के लिए, ठीक है, कुछ टाइम के लिए चलता रहे ताकि जो भी काम हम कंप्यूटर सिस्टम पे कर रहे हैं वो हम अच्छे से स्टोर कर पाएँ। तो इस ये हमें इतना मौका देता है, इतना टाइम देता है कि हम जो भी काम करते हैं कंप्यूटर सिस्टम पे वो अच्छे से सेव कर पाएँ। तो ये होता है यूपीएस का रोल। अगर यूपीएस नहीं लगा होगा तो जैसे ही लाइट जाएगी एकदम से सिस्टम बंद हो जाएगा। तो इसीलिए यूपीएस का यूज़ किया जाता है। तो क्या किया सेकंड स्टेप में, यूपीएस का जो बटन था उसको प्रेस कर दिया। थर्ड स्टेप में क्या करना है, जो सीपीयू है यहाँ पे एक कैबिन लगा हुआ है यहाँ पे नीचे, उसको सीपीयू बोला जाता है। और सीपीयू की फुल फॉर्म क्या पढ़ी थी हमने, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो यहाँ पे एक स्टार्ट बटन होगा, <clears throat> ओके, सीपीयू जो है उस पे एक स्टार्ट बटन होगा, उसको प्रेस कर देना है। तो ये तीन स्टेप करने हैं कंप्यूटर को स्टार्ट करने के लिए। सबसे पहले क्या करना है, मेन पावर सप्लाई को ऑन करना है, फिर यूपीएस को ऑन करना है और उसके बाद सीपीयू का स्टार्ट बटन प्रेस कर देना है। इतना करने के बाद क्या होगा, हमारे कंप्यूटर सिस्टम में बूटिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी और बूटिंग के बाद सिस्टम जो है वो काम करने के लिए रेडी हो जाएगा। थोड़ा टाइम लेगा बूटिंग में और बूटिंग के बाद रेडी हो जाएगा काम करने के लिए। ये बूटिंग क्या है, इसको हम आगे पढ़ेंगे कि बूटिंग क्या होती है। कंप्यूटर सिस्टम काम करने के लिए जब खुद को रेडी कर रहा होता है ना, तो उसको क्या बोला जाता है, बूटिंग बोला जाता है। इसको हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे। तो यहाँ पे आपने देखा कि कंप्यूटर सिस्टम को स्टार्ट करने के लिए हमें तीन स्टेप करने होंगे। एक तो मेन पावर सप्लाई को ऑन करना होगा, फिर यूपीएस को ऑन करना होगा और फिर सीपीयू को ऑन करना होगा। उसके बाद आता है कि कंप्यूटर को shutdown कैसे करें। shutdown मतलब कंप्यूटर को हम बंद करना चाहते हैं। हम हमें जो काम करना था कंप्यूटर सिस्टम पे वो हम कर चुके, अब यूज़ नहीं है एक बार कंप्यूटर सिस्टम का, तो हम चाहते हैं कि उसको बंद कर दें, shutdown कर दें। तो कैसे करेंगे? shutdown करने के लिए क्या करना होगा, ये जो आपको स्क्रीन नज़र आ रही है, ये जो डेस्कटॉप नज़र आ रहा है यहाँ पे, इस पे देखेंगे तो नीचे क्या होता है, टास्क बार के बाईं तरफ स्टार्ट बटन। तो स्टार्ट बटन पे सबसे पहले क्लिक करेंगे। स्टार्ट बटन पे क्लिक करने के बाद ये स्क्रीन नज़र आएगी, है ना। और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा shutdown का, और shutdown पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है और फिर shutdown ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर हम इसको माउस की हेल्प से ना करके हम जो है शॉर्टकट की प्रेस करना चाहें कीबोर्ड से, तो क्या होगी, उसके लिए हमें करना होगा कीबोर्ड पे ऑल्ट प्लस में एफ फोर, ऑल्ट आप दबाए रखिए और प्लस एफ फोर को भी दबा दीजिए। तो क्या होगा, एक डायलॉग बॉक्स खुलेगा ऐसा, जिसमें जब आप यहाँ पे एक छोटी सी एरो लगी हुई है, इस पे जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे और उन ऑप्शन में एक ऑप्शन होगा shutdown का, वो चूज़ कर लेना है और फिर यहाँ जो ओके का बटन है उसको क्लिक कर देना है, तो सिस्टम shutdown हो जाएगा। तो हमने shutdown करने के लिए क्या किया, अगर हम शॉर्टकट की ना लेके पूरा प्रोसीजर कर रहे हैं तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे और फिर shutdown ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अगर शॉर्टकट की कर रहे हैं यूज़ तो क्या होगा, ऑल्ट प्लस में एफ फोर प्रेस करेंगे, एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, उस पे हम shutdown का ऑप्शन चूज करेंगे और ओके बटन प्रेस कर देंगे, है ना। तो हमने देखा कि हम कैसे स्टार्ट करेंगे और कैसे shutdown करेंगे। shutdown करना मतलब बंद करना। अब आता है रीस्टार्ट करना, कंप्यूटर को फिर से स्टार्ट करना, ठीक है। कंप्यूटर को रीस्टार्ट कर रहे हैं, रीस्टार्ट फिर से चालू कर रहे हैं, फिर से शुरू कर रहे हैं उसको। तो रीस्टार्ट करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले जो स्टार्ट बटन है यहाँ पे, उस पर क्लिक करेंगे। स्टार्ट बटन पे क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस नज़र आएगा आपको। तो इस जब एरो पे क्लिक करेंगे ना यहाँ पे, तो ये वाले ऑप्शन नज़र आएंगे, switch user, log off, lock, restart, sleep, hibernate. यहाँ पे हम रीस्टार्ट पे क्लिक कर देंगे तो क्या होगा, सिस्टम रीस्टार्ट हो जाएगा। कुछ और ऑप्शन भी दिए हुए हैं, स्विच यूज़र है, स्लीप है, हाइबरनेट है, तो ये भी हम पढ़ेंगे कि shutdown में shutdown क्या है, स्लीप क्या है, हाइबरनेट क्या है, लॉग ऑफ करना क्या है, स्विच यूज़र क्या है, ये भी हम पढ़ेंगे, बट नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। तो यहाँ पे आपने देखा कि Computer System को अगर हम रीस्टार्ट करना चाहते हैं, फिर से स्टार्ट करना चाहते हैं, मीन्स Computer System हमारा पहले से स्टार्ट है बट हम चाहते हैं कि उसको हम रीस्टार्ट करें, फिर से शुरू करें, तो क्या करेंगे, वही है जो हम shutdown में कर रहे थे, ऑप्शन एक बार वही जाना है हमें, बस लास्ट में क्या होगा, उसमें shutdown करना है और रीस्टार्ट में रीस्टार्ट करना है। और अगर हम शॉर्टकट की करना चाहते हैं इसके लिए यूज़, तो क्या होगा, कीबोर्ड पे ऑल्ट प्लस में एफ फोर प्रेस करेंगे तो वही डायलॉग बॉक्स खुलेगा जो हम shutdown के टाइम देख रहे थे। उसमें अब की बार shutdown का ऑप्शन चूज ना करके हम क्या करेंगे, रीस्टार्ट का ऑप्शन चूज कर लेंगे, जो कि यहाँ पे आपको दिखाई देगा। चूज करने के बाद और उसके बाद हम क्या करेंगे, ओके पे क्लिक कर देंगे तो हमारा Computer System shutdown होके फिर से रीस्टार्ट हो जाएगा, फिर से स्टार्ट हो जाएगा। तो इसको बोला गया रीस्टार्ट। तो आज हमने क्या पढ़ा, आज हमने तीन चीज़ें देखी। एक तो हम Computer System को स्टार्ट कैसे करते हैं, मेन पावर सप्लाई को स्टार्ट किया, यूपीएस को स्टार्ट किया और सीपीयू का स्टार्ट बटन क्लिक कर दिया, प्रेस कर दिया। उसके बाद shutdown कैसे किया, स्टार्ट बटन पे क्लिक किया और shutdown के ऑप्शन पे क्लिक कर दिया, या फिर ऑल्ट प्लस में एफ फोर दबाया और डायलॉग बॉक्स में shutdown ऑप्शन चूज किया और ओके बटन प्रेस कर दिया। रीस्टार्ट कैसे किया, स्टार्ट बटन पे क्लिक किया और फिर रीस्टार्ट पे, रीस्टार्ट जो ऑप्शन था उस पे क्लिक कर दिया, या फिर क्या करेंगे, ऑल्ट प्लस में एफ फोर प्रेस करेंगे, डायलॉग बॉक्स खुलेगा और रीस्टार्ट पे रीस्टार्ट को चूज करके ओके पर क्लिक कर देंगे तो कंप्यूटर रीस्टार्ट हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, बाकी का हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। तो इसको आप अच्छे से, ये डायग्राम जो मैंने बनाए ना, इतने सुंदर सुंदर डायग्राम जो बनाए हुए हैं, आप भी इनसे सुंदर बना लेना, ठीक है। इतने सुंदर मत बनाना, अच्छे बना लेना कुछ, आपकी तो ड्राइंग बहुत अच्छी है। तो अच्छे से अपने नोटबुक में इनको तैयार कर लेना, इन टॉपिक्स को, और अच्छे से इनको पढ़ लेना। अगर कोई कहीं पे कोई डाउट है, कुछ समझ नहीं आया तो आप मेरे से पूछ सकते हो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक ऐसे ही पढ़ते रहिए और मुस्कुराते रहिए।